दोस्तों, मेरा नाम है रुपेश और आप सभी का स्वागत करते हैं आप ही के अपने इस चैनल पर। आज के इस video में हम बात करेंगे ऐसे topic के बारे में जो कि अक्सर कई सारे लोगों के दिमाग में जो है वो चलते रहता है कि क्या कहीं मेरा whatsapp यहाँ पर हैक तो नहीं हुआ है। तो कई सारे लोगों के दिमाग में ये चलता है कि कहीं कोई हमारा chat पढ़ तो नहीं रहा है या फिर उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं हमारा whatsapp यहाँ पर हैक तो नहीं किया गया है। तो आज हम इस video में इसी के बारे में जानेंगे कि कैसे पता करें कि आपका whatsapp यहाँ पर हैक हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो बने रहिए दोस्तों इस video के साथ और चलिए बिना वक्त गवाए करते इस video को शुरू। सो गाइस, चलिए जानते हैं कि कैसे पता करें कि आपका whatsapp यहाँ पर हैक हुआ है या फिर नहीं हुआ है, और अगर हैक हुआ है तो हमें कैसे जो है इससे बचना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए गाइज़, यहाँ पर अगर आप देखना चाहते हैं कि whatsapp यहाँ पर हैक हुआ है या नहीं हुआ है, तो whatsapp में ही ऐसे फीचर्स दिए गए हैं जिससे कि आप पता कर सकते हैं कि आपका whatsapp यहाँ पर हैक हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है अपने whatsapp को यहाँ पर ओपन कर लेना है। whatsapp को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ऊपर तीन डॉट पर आपको जाना है। सो गाइज़, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर whatsapp hack को लेकर, तो whatsapp को हैक करना इतना आसान तो है नहीं, लेकिन एक हमारी गलती हो जाती है जिसकी वजह से जो है आपका whatsapp कई सारे लोग जो है वो हैक कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो होता है दोस्तों वो ये है कि यहाँ पर whatsapp वेब जो यूज़ किया जाता है, जिससे कि आप किसी भी डेस्कटॉप वर्जन पर अपने whatsapp को चला सकते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर whatsapp वेब दिया होता है। तो whatsapp वेब में होता क्या है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको whatsapp वेब में चले जाना है। whatsapp वेब में देखिए, अब यहाँ पर इस स्क्रीन पर जो दिखाई दे रहा है इसमें ऐसा दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर आपको एक छोटा सा मोबाइल दिखाई दे रहा है, और अगर आपके सामने ऐसी स्क्रीन आती है या फिर मान लीजिए कैमरा, ओपन कैमरा दिखाई देता है, तो इसका मतलब है कि आपका whatsapp यहाँ से जो है वो बिल्कुल भी हैक नहीं हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि whatsapp वेब की, तो आपको पता होगा कि whatsapp वेब की मदद से हम जो है किसी दूसरे डिवाइस में अपने whatsapp वेब को स्कैन करके जो है आसानी से हम whatsapp को जो है वो दूसरे डिवाइस में यूज़ कर सकते हैं। तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है दोस्तों कि कैसे जो है आप अपने whatsapp वेब का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, या फिर मैं नीचे यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप जाकर वहाँ पर भी देख सकते हैं। सो अगर आपके पास ऐसी स्क्रीन आ रही है तो इसका मतलब आपका whatsapp जो है वो यहाँ से तो हैक नहीं किया गया है। ज़्यादातर दोस्तों इस तरह से ही जो है वो whatsapp को हैक किया जाता है। तो ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पहली स्टेप जो कि आपको यहाँ पर देख लेनी है। और मान लीजिए यहाँ पर कुछ इस तरह से स्क्रीन नहीं आ रही है और आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि आपका जो है वो लॉगिन है, तो आपको तुरंत वहाँ से लॉग आउट कर देना है। अब हम आगे बात करेंगे कि किन बातों का जो है वो और ध्यान यहाँ पर रखना पड़ेगा। तो ये तो हो गई दोस्तों पहली स्टेप, और ये पहली स्टेप मैंने इसलिए बताई क्योंकि ये सबसे ज़्यादा जो है वो तरीका यूज़ किया जाता है whatsapp को हैक करने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दूसरे सेटिंग की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है। और अगर आप इस सेटिंग के ऊपर ध्यान रखते हैं या फिर इस सेटिंग को चेक करते हैं तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि क्या आपका whatsapp यहाँ पर हैक हो रहा है।
तो सेकंड के लिए आपको क्या करना है, अगेन आपको यहाँ पर तीन डॉट पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको चले आना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर चले जाना है chat में। chat में आने के बाद आप चले आइए यहाँ पर नीचे जो कि है chat बैकअप। आप यहाँ पर chat बैकअप में आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो बैकअप टू गूगल ड्राइव लिखा होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बैकअप टू गूगल ड्राइव, यहाँ पर क्या सेटिंग करी गई है। अगर यहाँ पर सेटिंग करी गई है डेली तो आप यहाँ पर इसे नेवर कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो सेटिंग है वो ये है कि नीचे जो गूगल अकाउंट दिखाई दे रहा है तो गूगल अकाउंट में ज़रूर चेक कर ले कि क्या यहाँ पर हमारी ईमेल आईडी ही डली है। हो सकता है किसी ने यहाँ पर अपनी यानी उसकी खुद की ईमेल आईडी को यहाँ पर लॉगिन कर दिया होगा, जिसके वजह से आपका जो बैकअप है दोस्तों वो उनके ईमेल आईडी पर जा सकता है। तो ये भी एक तरीका है whatsapp को हैक हुआ है या नहीं हुआ है अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इस तरह से आप जो है वो चेक कर सकते हैं। याद रखिएगा आपका अकाउंट अगर यहाँ पर है तो ही आपका whatsapp यहाँ पर सिक्योर है। अगर मान लीजिए किसी ने यहाँ पर ऐड अकाउंट करके अपनी ईमेल आईडी डाल दी है तो सारा का सारा जो chat बैकअप है दोस्तों वो जाएगा उनके ईमेल आईडी पर। तो ये एक दूसरा तरीका है दोस्तों। और आपको मैं यहाँ पर बता दूँ कि जो सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है वो ये आती है कि हमेशा जो whatsapp है वो प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करें। जी हाँ दोस्तों, कई सारे लोग मैंने देखे हैं जो कि किसी भी वेबसाइट पर जाकर किसी भी तरह के जो क्लोन होते हैं यानी जो whatsapp के क्लोन्स यूज़ किए जाते हैं जिसमें कि आपको फ़ीचर्स कई सारे दिए जाते हैं, लेकिन उसमें याद रखिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा धोखा हो सकता है आपके whatsapp को हैक होने का। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर से ही अपने whatsapp को इंस्टॉल करना है। सो गाइज़ यहाँ पर ये बात का बिल्कुल ध्यान रखिए कि whatsapp हमेशा आपको प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करना है, ना कि किसी भी थर्ड पार्टी वेबसाइट से। कई सारे लोग जो है वो ज़्यादा फीचर्स के लालच में जो है अलग-अलग तरह के जो whatsapp यहाँ पर जो क्लोन निकले हैं यानी whatsapp के एक दूसरा डुप्लीकेट निकला है उसे इंस्टॉल कर लेते हैं और उनकी जो पूरी प्राइवेसी है वो पूरी तरह से यहाँ पर जो है वो हैक होने का चांस बनता है। तो दोस्तों इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि क्या आपका whatsapp यहाँ पर किसी ने हैक तो नहीं करा है। और इन अगर सेटिंग्स की बात करें तो इन सेटिंग्स को अगर आप हमेशा चेक करते रहेंगे तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं कि किसी ने कहीं हमारा whatsapp तो हैक नहीं किया। तो गाइज़ आज के इस video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली video में।